हम गुड़ मॉर्निंग इस्ट्रेंट कैसे हैं आप सब लाज्ट टाम सब काते करें दाब की किसकी बात कररें दाब की को जो सब्सटा है और आपको दाब करें टे तो मैंने आपको दाब के बारे मुटा दिया था customers के बारे मुटाने कि बाद मैंने आपको गनत्व आपICHешь गन इसकी बात करेंगे, द्रव इस्तम में दाव आधिक्या है, ट्रव इस्तम में दाव आधिक्या है, द्रव इस्तम में दाव आधिक्या की बात होगी, इधर देखिए आप, इस द्रव इस्तम में दाव आधिक्या होगा है, यह आधर में एक बेला का पात्र उड़ा दिया। हो है, है है, और यहाँ पर एक M द। का कोईंट है, M ज्रव इन्दू हैं में खरान यहांब हैं यहांब हैं और दर्मभला है, अधु परस्टा का पात्षहेत्र को कैसल है कि आपको कि समझना एं एक पात्र है जिसकी लंपाई कि एच है जिसका अनुप्रस्थ कार्ट से पर होता है यह वाला इस्सा इसके यहां पर एक बिंदू है तो द्रविस्तंग के कारण दाब ऐसे भी कहसे हैं द्रविस्तंग के कारण दाब गाल निकाले यह देखते हैं कि और देखना है तो इस पर लगने वाला बल इस M रहरा में की तो पर लगने वाला फाल होता ए फ पराबर Mg परेंपल आर माद आपर माननों पराबर Mg ने पर नहीं पर नहीं होता है इस इसद्रुपर लगनेमान ताप बल कितना होगा एक पर आप मगी अधर देखना गनत्व पर आपर होता है गनत्व अधर गनत्व पर आपले तन तो गनत्व गूना अधर और यह जीतों चलिगा है आपके वाँ समझे सब पीडिया को बिजाएगा द्रववान पजी इन ने के लिए गनत पराव भता है द्रववान बटाया है गनत इस द्रवता में आल लिया दो जाए गनत परो आयकर में लिख सकता हूं छेत्रफल बुणा अपाई जले सकता हूं चेत्रफल बुणा लगवाई और जी चल रहा है रो चेत्रफल इसका यह है लंबा इतनी है इसकी एच यह किराई कैसे इंटू जी यह आगे अपन रहे आगे वाई इस पॉइंट पर नगने वाद पल एंप बढ़ाव एंजी होगा एंप बढ़ाव घनत्रवणा आयकर हो गय घनत्र क्या है रो आयकर क्या है शेत्रफल गुड़ा उपसेट्रफल क्या है यह अपने है यह रएंप बढ़ाव दिखकत दिला कोई अब इन्हें देखो यह परावफल दोयग्सजी और पल कितना है रोग अजी है जी होग्र भू है पर द हैप जिससे और चेत्रफल की तो भाई कितना आता है द्रव के अंदर द्रव के अंदर यह कोई पॉइंट है तो वहाँ पर दाव कितना आता है एच रोग जी मैंने आपको इस से पहले वाले चैप्टर में जो सवाल कराई थी तो एच डी जी बताया था दाव एच डी जी एक डी पी गनत होता है रोग भी गनत होता है जाई जी माल ले चाइड जाई जे रोग भी भी माल ले बते की चाहें जै कि दि माल ले उन्हाद गनत हो एच डी जी आ जाता तो किसी भी द्रव के अंदर körजिक कोई बिंदू रखा हुआ है तो वहाँ पर द्रम के कारण लगने वाले जो द्रम होता है जिसका मान 9.8 मीटर पर साइंड इसकलर होता है रो क्या है द्रम का गलत है एज क्या गैराई है गैराई कलो है लंपाई कलो अब मैं यह आपसे कह लेता हूँ कि यहाँ पर वाईवर्ण लिए दाप लिए उपस्थित है पीए तो कुल दाप इतना हो जाएगा इस सवस्ता में कुल दाप जाएगा पी प्लस पीए यानि की पीए प्लस एलस डीजी तो पीए प्लस पीए और पीए प्लस एच डीजी हो जाएगा यह दे इस पर वाईवर्ण लिए दाप और आ रहा है तो यहां पर इस सुप्र में वाईवर्ण लिए दाप और एड हो जाएगा ठीक है ना यह मैंने आपको पता दिया दूसरी बात में आपको बदाने वाला हो कि गेज दाप यह होगा गेज दाप कि देना कुल दाप है पीए प्लस एच दिजी तरह इस पर में कुल दाप यह होता है जब वाईवर्ण लिदाप यह पस्तित है तो कुल दाप माइनस पीए बरावर्ण लिदाप और इसी कोई बोलते हैं घेज दाप तो परिवासर क्या बरिएगी कुल दाप तथा वाईवर्ण लिदाप तथा वाईवर्ण लिदाप के अंतर को ही गेज दाप कहा जाता है किया कहा जाता है गेज दाप अब बात करेंगे पासकल का नियम किसी भी द्रव पर यदी दाव लगाया जाता है तो वह दाव द्रव के सभी मिन्दूओं पर इस्तानांत्रित हो जाता है द्रब गेदो या तरल केदो यदि किसी द्रब की किसी विंदू पर दाब लगाये जाता है तो यह दाब द्रब की सभी विंदू ओपर समान रूप से इस्तानांत्रित हो जाता है ठीक है? कहने कर क्या मतलब है? इधर देखना तुमने कभी गुबारा देहा है गुबारे को तुम यहां से पिछकाते हो तो वो इधर से फूल जाता है योग निकल जाता है बाहर क्यों क्यों क्योंकि तुमने दाब लगाया है इस बिंदू पर तो ये दाब सभी बिंदू उपर चला गया इदर भी चला गया, इदर भी चला गया, इदर भी चला गया, इस करा गुपभर इदर से भार निकल जाता है. तो किसी भी द्रव के किसी बिंदू पर यह दाम लगाओगे तो यह दाम सबी बिंदू उपर समान रूप़ से intertwyt हो जाता है यह पास्टो का नीयोम मैं बार बार कहा हूं, पास्ट का की नीया मुण्सार किसी भी द्रव कर किसी बिंदू पर लगाया दाम उसके सभी बिंदों पर समान रूप से स्थाना मुत्रित हो जाता है ठीक है तो यह देख्यो इजह देखना में डाइग्राम आपको उना रहा हूँ आपको क्यों समझना है देख्यों को यह पहला बाद में इसा है इसा है इसा है और इसके अंदर लग रहुआ है यह पिस्तब लगे हुए है अब इजा सुना है यहां से हमें इसका इस पर बल लगाया है तो जैसे बल लगाए कि इस पर दाब लगाए कि इस पॉइंट पर मैंने दाब लगाया है चारो पिस्तिल लगे होएं यहां से इस पर लगाता हूँ तो पास्कल की पर सवब दों पूइंट कर बोजाएगा यह जरबी चला जाएगा यहां पर मैंने ऐस तुद्व इसका छेद्रवल है यहां नहीं आणिगा F4 एसे आं इसका छेद्रवल है तो यानि कि तो यहां से दाव के, लावग देगे, लिदरव के लिदी हों नहीं है। जैसे कि कह सकते हैं P1fon q3 видите 4 और यहां से कह सकते हैं F1 upon A1 F1 upon A1 1分 की सकते हैं F3 upon A3 1分 की 3 1分 की सपोर आपोस पी-सको यह हम यहां से कह सकते हैं को जिटन के वाली बात तो कहने का मत्ताम मिच्छे इतना नसवा है कि जब द्रब के इसी विद्दू पर हमने दार लगाया तो यह दार द्रब की सभी विद्दू पर समान रूप से इस्ताना अंत्रित हो जाता है यही पास्कल का हमारे बास नियम है तो यह हमने होगा दिया है अब पासकल के नियम के दो अनुप्रियों भी हमारी कॉर्स में जो हम कल देखेंगे आपको यह पीडियास में कल वाली बात और आज वाली बात दोनों पीडियास में मिल जाएगी इसको नोट करें कल हम पासकल के नियम के अनुप्रियों पर आगे बात करेंगी हम आराम आराम से बहुत ही पढ़ रहे हैं लगातार पढ़ रहे हैं तो आप पढ़ते जाएए मेरे साथ धन्यवाद